Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने बच्चों किया था थ्योरम्स ऑफ diffrerntiation, जिसमें हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाले टर्म आते हैं उनको कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से सीख लिया था। आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे कि अगर प्रोडक्ट वाले रिलेशंस आ जाएं तो प्रोडक्ट रूल क्या होता है या प्रोडक्ट वाला थ्योरम क्या होता है, उसको समझेंगे। पर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। आइए आज की कहानी शुरू करते हैं। तो आज हम बात करेंगे diffrerntiation में, हम लोग पढ़ रहे हैं diffrerntiation, ठीक है। Diffrerntiation में हम लोग बात कर रहे हैं थ्योरम्स का। तो आज का जो हमारा रूल है वो है प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल कह ले या प्रोडक्ट थ्योरम कह ले, है ना। अब ये कैसे काम करता है इसको समझना है। देखिए प्रोडक्ट रूल की अगर हम बात करें तो इसको समझने के लिए मान लीजिए हमारे पास एक फंक्शन है वो है u, ये भी x का फंक्शन है, एक फंक्शन है वो है vx। ये दोनों हमारे पास फंक्शन दे रखे हैं किसके, x के। टाइम के भी हो सकते हैं, थीटा के भी हो सकते हैं, जैसा क्वेश्चन आएगा वैसा हो सकता है, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। अब अगर इन दोनों के बीच हमने प्लस वाला तो देख लिया है, मसलन जैसे अगर you x plus या माइनस we x हो, ये वाला तो हमने कर लिया है, पिछले क्लास में हमने करा है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो जाके देखिए, बेसिक मैथमेटिक्स वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में पूरा मिल जाएगा वहाँ पर। हमको अब पता करना है कि अगर u और इंटू we x हो जाए तो अब देखो ये थोड़ा देखने में अजीब लग रहा है, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, u इंटू we अगर हमको निकालना हो, हालांकि ये u किसका फंक्शन है, x का, v किसका फंक्शन है, x का, मतलब u डिपेंड करता है x पर और v भी डिपेंड करता है x पर। तो अगर ऐसे रिलेशंस आ जाएं तो इनको हम कैसे सॉल्व करते हैं, क्या फॉर्मूला होता है उसको समझेंगे। तो हमारे पास जो फंक्शन दिया हुआ है वो u और x है और उनके बीच हमको निकालना है ये वाला, इसको हमको डिफ्रेंशिएट करना है। तो जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो जो हमारा फॉर्मूला आता है वो क्या आता है देखिएगा, फॉर्मूले से ही काम होता है, differentiating with respect to x। मैं यहाँ x से कर रहा हूँ, जैसी हमारी ज़रूरत होगी उस हिसाब से हम लोग चेंज कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने लिखा dy by d x is equal to, अब देखो इसमें क्या होता है कि फर्स्ट और सेकंड वाला सिस्टम चलता है, इसको वन कहेंगे और इसको टू कहेंगे। तो जब वन को करेंगे तो टू को कुछ भी नहीं करेंगे, टू को वीआईपी ट्रीटमेंट मिलेगा, ये चला गया बाहर, u का diffrerntiation हुआ प्लस, अब u को वीआईपी ट्रीटमेंट दे देंगे <laughs> और diffrerntiation होगा v का, जैसे इंडियन पिक्चर में आपने देखा था, है ना, प्रोटेक्शन मांगने सब नेता जा रहे थे ना, बढ़िया से धुनाई कर रहा था सनी देओल अंदर, है ना। और जब धुना के आते थे तो एक कहता था हाँ मुझे तो बहुत अच्छे से खातिरदारी है, अब तुम्हारी बारी है तुम जाओ, वही हाल है। तो पहले v को वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जाता है और u को डिफ्रेंशिएट किया जाता है, फिर u को वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जाता है और v को डिफ्रेंशिएट किया जाता है। मसलन इसको अगर हम अपने लैंग्वेज में समझें तो पहले इसका diffrerntiation होगा इसको कांस्टेंट रखते हुए, फिर इसका diffrerntiation होगा इसको कांस्टेंट रखते हुए।
अब जब तक आप इस पे क्वेश्चन नहीं लेंगे तब तक आपको क्लैरिटी नहीं आने वाली है। तो आइए एक क्वेश्चन लेते हैं जिससे आपको क्लैरिटी आ जाए। तो एग्जाम्पल पहला हमारा कह रहा है y is equal to आपको फंक्शन कोई दे रखा है x, x sin x। अब यहाँ पे देखो दो फंक्शंस आपको दे रखा है, ये x है और ये sin x है। आपको अलग-अलग नजर आए इसलिए मैंने क्या कर दिया है, दोनों को ब्रैकेट में रख दिया है। अब आप मन ही मन इसको क्या मान लीजिए u, इसको क्या मान लीजिए v। कोई दिक्कत आपसे कोई पूछने नहीं जा रहा है। ये चीज़ें हमको कैसे करना है, मन के अंदर, मन ही मन, ठीक, अंदर ही अंदर हमको ये सोचना है। अब हमको इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चलना है, तो हम क्या करेंगे, differentiating with respect to x. जब हम लिखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा d y by d x, okay, कोई प्रॉब्लम नहीं। V को बाहर कर देंगे तो v की जगह कौन है, sin x है, ये बाहर आ गया। किसका होगा, x का होगा, d x by d x. फॉर्मूले में प्लस है तो प्लस। अब u को बाहर, u की जगह x है तो बाहर, और कौन है तो देखो v का करना है, v की जगह sin है, तो यहाँ आ गया sin x and divided by d x. अब यहाँ से हमारा फॉर्मूला लगेगा जो लगता है, d x by d x का वैल्यू वन होता है, d sine x upon d x की वैल्यू कॉस एक्स होती है। तो ये हो जाएगा साइन एक्स, ये जैसा था वैसा लिख देंगे, इसकी वैल्यू वन आई तो वन, प्लस यहाँ पर x था तो x को ब्रैकेट में रखेंगे, साइन का क्या होता है कॉस, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स। ये हमारा आ गया रिजल्ट। अभी आप चाहें तो इसको एक बार और लिख सकते हैं, तो यहाँ हो जाएगा sine x plus x cos x, ये हमारा रिजल्ट आ गया। आइए एक और एग्जांपल लेते हैं, आई होप आपको ये समझ में अच्छे से आया होगा। एक और एग्जांपल लेते हैं जिससे आपको और क्लैरिटी आ जाएगी कि कैसे हमको ये फॉर्मूला, ये जो प्रोडक्ट रूल है वो काम करता है, ठीक है। आइए एक क्वेश्चन और लेते हैं, एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में देखते हैं y is equal to हमको गिवन है, आ, मान लीजिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है e के पावर x और दिया हुआ है x के पावर कितना, x का पावर फोर दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए दो दो फंक्शन फिर से बन गए है ना, ये बन गया एक और ये बन गया एक, तो इसको मन ही मन मान लेते हैं u और इसको मन ही मन मान लेते हैं v, ओके। तो u और v हमारे पास दो फंक्शन हो गए, इनको हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो differentiating with respect to x, x के रिस्पेक्ट में हमको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। तो जब हम डिफ्रेंशिएट करने जाएंगे तो यहाँ पे लिख देंगे ओ हो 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 d y by d x is equal to, चलिए u का करना है, v को कांस्टेंट ले लेना है, तो x को मिला, x के पावर फोर को मिला वी आई पी ट्रीटमेंट, e के power x by d x plus, फॉर्मूले से मैं चल रहा हूँ, अपने मन से नहीं लिख रहा हूँ। देखो v हमने इसको माना था तो बाहर ले लिया, u हमने माना था e के पावर x को तो उसको लिख दिया। कोई दिक्कत, कोई समस्या? आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है।
फिर इसके बाद हम बात करेंगे तो e के पावर x बाहर हो जाएगा एज यूजुअल, क्योंकि अब u को बाहर कर देना है और यहाँ पर x के पावर फोर का diffrerntiation होगा। तो इनको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमको क्या मिलता है, x के पावर फोर और यहाँ मिल जाएगा e के पावर x। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि e के पावर x का diffrerntiation e के पावर x ही होता है, इसमें कोई दो राय वाली बात बिल्कुल नहीं है, समझ में आ रहा होगा। E के पावर x इसको क्या लिख सकते हैं, तो x के पावर n वाला तो n लिख दिया इंटू x के power n minus one, finally x के पावर फोर e के power x plus four e के पावर x और x का पावर क्यूब। ये हमारा आया नतीजा। एक क्वेश्चन और हो जाए, है ना, तो फटाफट आप इनको थोड़ा नोट करिए, समझते हुए नोट करिएगा ताकि आपको दिक्कत ना हो पाए। आइए एक क्वेश्चन और लेते हैं। मान लीजिए आपको दिया जाए y is equal to e के पावर x और अपॉन, सॉरी अपॉन नहीं, अपॉन वाला भी नहीं पढ़ाया है। अब देखो यहाँ पर फिर से दो फंक्शन बन गए। कितने फंक्शन बन गए? दो फंक्शन, और दोनों किसमें है? प्रोडक्ट में है। तो इसको अपन मान लेंगे u और इसको मान लेंगे v। कैसे मानना है? मन ही मन हमको इनको एज्यूम कर लेना है। अब हम क्या करेंगे? डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiating with respect to x। तो यहाँ पर लिखेंगे dy by d x is equal to log वाले को वी आई पी ट्रीटमेंट देंगे और यहाँ पे हो गया e के power x by d x plus फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चल रहे हैं e के power x d log base e x upon d x. अब यहाँ देखो e के पावर x का diffrerntiation वही होता है, तो लॉग जैसा था वैसा ही रहेगा। ब्रैकेट लगा देना अगर आपको ज़्यादा तकलीफ महसूस हो रही हो तो डील करने में नंबर्स को। ये हो गया। E के पावर x का क्या होगा? E के पावर x प्लस e के पावर x, लॉग का क्या हो जाता है? One by x. Then final answer क्या आएगा हमारा, बताइए बच्चों। ये आ जाएगा e के power x log base e और x प्लस e के पावर x बाई x। यहाँ से हम अगर कॉमन निकाल लें e के पावर x तो हमारा dy by D x का जो आंसर आएगा वो आएगा e के power x log base e x और plus one by x. This is our required result. तो ऐसे हम लोग प्रोडक्ट रूल को यूज़ करते हैं। प्रोडक्ट रूल में ये जो फार्मूला है आपका ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, है ना, इसको आप अच्छे से ध्यान रखें, ठीक है, इससे हमारा काम बनता है। तो फटाफट इसको आप नोट कर लीजिए सब लोग।
चलिए आई होप आपने इनको नोट कर लिया है। तो आज के क्लास में हम लोगों ने बच्चों बात किया प्रोडक्ट रूल के बारे में, प्रोडक्ट रूल को कैसे करते हैं डिफ्रेंशिएट, और आई होप आपको ये समझ में आया है। अगर आपको ये समझ में आता है तो आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और दबा कर शेयर करें वीडियोस को जहाँ तक हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में, जहाँ भी आपको लगता है। तो ऐसे ही देखते रहें, सीखते रहें, क्योंकि जब तक सीखने का जज्बा है तब तक जीतने का जज्बा है। That's all for today.